हाय एवरीवन, मैं हूं सुधीर और आप सभी का Khortha King Official पे स्वागत है। इसके पहले के वीडियो में हमने कंप्यूटर से जुड़े हुए mcq को देखा और मैंने आपको बताया कि 2012 में जब जेएसएससी के द्वारा सचिवालय का पेपर लिया गया था, सचिवालय का एग्जाम लिया गया था, तो वहाँ पर जो एग्जाम था वो दो पे, इसमें जो एग्जाम थे दो चरणों में लिया गया। पहला तो प्री में, प्री का और उसके बाद मेंस, अर्थात जो बच्चे प्री में सफल हुए उन्हें मेंस के लिए मुख्य परीक्षा के लिए बुलाया गया। तो आप दोनों पेपर को देखेंगे तो आप पाएंगे क्या कि यहाँ पर भी कंप्यूटर से प्रश्न पूछे गए थे, प्री के एग्जाम में, प्राथमिक एग्जाम में भी और मुख्य परीक्षा में मेंस के एग्जाम में भी कंप्यूटर विषय से जुड़े हुए प्रश्न पूछे गए थे। तो हमने वहाँ पर प्रश्नों को देख लिया था और आज हम लोग 2012 में जो सचिवालय का पेपर हुआ है उसके प्रश्नों को देखेंगे। यहाँ कुल मिलाकर यदि मैं बताऊँ 120 प्रश्न पूछे गए थे, जिसमें केवल 30 प्रश्न जो थे वो आपके पूछे गए थे कंप्यूटर से। तो आइए ज़्यादा समय ना लेते हुए उन प्रश्नों को देखते हैं कि किस प्रकार का प्रश्न बनाया गया था। आइए देखें, आपके सामने ये पहला प्रश्न है, इंटीग्रेटेड सर्किट का सबसे कम महत्वपूर्ण लाभ क्या है? ऑप्शन नंबर ए सही है, निम्न पावर खपत, सर्किट की खराबी में, खराबी की स्थिति में आसान प्रतिस्थापन, कम लागत, या ऑप्शन नंबर डी अत्यंत निम्न विश्वसनीयता। आप बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? तो यदि मैं बताऊं आपको तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर था ये था ऑप्शन नंबर सी, कम लागत। कम लागत। आप मुझे बताइए कि इंटीग्रेटेड सर्किट का प्रयोग किस पीढ़ी कंप्यूटर में किया गया था? तो तीसरी पीढ़ी कंप्यूटर में इसका प्रयोग किया गया था। किसके, किस रूप में? प्रोसेसर के रूप में। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या है? यह है आपका OSI reference model की ट्रांसपोर्ट लेयर निम्नलिखित में से कौन सी सेवा प्रदान करता है? देख सकते हैं ऑप्शन ए सही है, बी सही है, सी या डी। मैं पढ़ देता हूँ आपके इसके लिए। दो होस्ट को तार्किक रूप से जोड़ता है, दो प्रोसेस को तार्किक रूप से जोड़ता है, दो एप्लीकेशन को तार्किक रूप से जोड़ता है, या ऑप्शन नंबर डी दो सॉकेट को तार्किक रूप से जोड़ता है। तो सबसे पहले तो आपके लिए यह जानना जरूरी हो जाता है कि ये OSI होता क्या है, जानना तो ये जरूरी होता है। यदि यहाँ पर आप, यदि आज के समय में ये प्रश्न आपसे फिर से पूछ दिया जाए तो आपके लिए आसान नहीं होगा इस प्रश्न का उत्तर देना। तो सबसे पहले तो यही जानते हैं कि OSI होता क्या है। तो मैं आपको बताऊं, OSI का पहला फुल फॉर्म याद रखें, इसका फुल फॉर्म है आपका open system interconnection model. Open system interconnection model. तो इसका फुल फॉर्म ये था। और ये है क्या? तो यह एक प्रकार का रेफरेंस का मॉडल है। आगे हम बताते हैं रेफरेंस का मतलब यहाँ पर क्या कहा गया है, मैं बताता हूँ इसके बारे में। तो इसकी जो स्थापना है, ये जो मॉडल है ना, इसका निर्माण, इसका विकस-, इसको विकसित किसने किया था? इसने किया था, आईएसओ नामक एक संगठन ने, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन, अर्थात इस संगठन ने इस मॉडल का को विकसित किया था। आइए इसे देखते हैं। पहला तो याद क्या रखें कि इस मॉडल में आपको सात लेयर मिलेगी। कितना लेयर होता है? सात लेयर होगा। आप ही आप देखेंगे आगे चल के यहाँ से एक और प्रश्न, इसके जस्ट का, इसके बाद का जस्ट जो प्रश्न है ना, यहीं पर वही पूछा गया है कि ओएसआई में ये जो मॉडल है ना, इस मॉडल में, इस रेफरेंस के अंतर्गत में कितने लेयर, इसे कितने लेयर होते हैं, तो अभी हम जानेंगे। तो आइए सबसे पहले समझते हैं कि ये ओएसआई मॉडल होता क्या है। तो मैं बताऊं तो यह जो है, ये जो मॉडल है ना ओएसआई मॉडल, ये किसी नेटवर्क में दो यूजर को, दो यूजर को, यूजर के मध्य कम्युनिकेशन मतलब संचार, संचार उपलब्ध कराने के लिए एक रेफरेंस है, या हम कह सकते हैं एक संदर्भ है। समझ में नहीं आया होगा, थोड़ा कठिन है। आइए इसको साधारण भाषा में मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। यहाँ पर ओएसआई सबसे पहले जान ले क्या है, एक रेफरेंस का मॉडल है, या हिंदी में कहूँ संदर्भ है, संदर्भ का एक मॉडल है। और ये हमें बताता क्या है, ये हमें बताता है कि किसी नेटवर्क में डाटा या हम कह सकते हैं सूचना कैसे सेंड या रिसीव होती है। तो ये जो मॉडल हमें क्या बताता है कि किसी नेटवर्क में किस प्रकार डाटा या सूचना कैसे सेंड मतलब कि भेजी जाती है या कैसे प्राप्त की जाती है। तो ये हमारा बताता है हमें कौन सा मॉडल, ओएसआई मॉडल हमें ये सारी जानकारी देता है। पहले तो याद क्या रखिए कि यहाँ पर आपको कई सारे लेयर देखने को मिलेंगे। ओएसआई मॉडल मुख्य मुख्य रूप से आपको सात लेयर देखने को मिलेंगे और ये जो सभी लेयर होते हैं ना, इनका अपना अलग अलग काम होता है, जिससे क्या होगा कि एक एक जो डाटा होता है एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम तक आसानी से पहुंच सके। देखिए ये जो विषय है, ये जो टॉपिक है, ये आपका नेटवर्क से, जब हम संचार पढ़ेंगे तो मैं आपको इसके बारे में विस्तार पूर्वक यहाँ पर चर्चा, वहाँ पर चर्चा करूँगा कि O S I model reference, O S I का जो रेफरेंस मॉडल है ये होता क्या है, इसके लिए कितने रेफरेंस होते हैं। बस अभी इतना याद रखें कि यह एक प्रकार का रेफरेंस का मॉडल है और यहाँ पर क्या होता है कि डाटा ने, एक नेटवर्क में, एक नेटवर्क में डाटा या सूचना किस प्रकार सेंड और प्राप्त किया जाता है, ये सारी जानकारी हमें कौन देता है, ये मॉडल हमें ये बताता है। बातें स्पष्ट हो गई होगी। आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी। ये क्या कर रहा है, दो प्रोसेस को तार्किक रूप से क्या करता है, जोड़ता है। मैंने आपको बताया ना भाई क्या होगा कि ये दो यूजर को, दो यूजर को क्या करेगा कि मध्य में कम्युनिकेशन अर्थात संचार के लिए क्या है, एक रेफरेंस है, संदर्भ है।
संदर्भ है। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या है, ये देखिए, इसी से जुड़ा आपको प्रश्न देखने को मिलेगा। आईओएस रेफरेंस मॉडल में कितने नेटवर्क लेयर्स होते हैं? अभी हमने बात किया ना ओएसआई, इसका फुल फॉर्म क्या था? Open system interconnection model. Open system interconnection model. अब ये जो है ना, ये एक संगठन है जिसने इस मॉडल को विकसित किया, international organisation for standard standardisation. ये एक प्रकार का संगठन था जिसने इस मॉडल को विकसित किया नेटवर्क में। नेटवर्क में क्या किया, नेटवर्किंग के लिए क्या किया, इस मॉडल का विकास किया। तो आपसे प्रश्न ये पूछ रहा है कि इस मॉडल, इस कितनी, इस यहाँ पर पूछ रहा है कि इस मॉडल में कितने नेटवर्क के लेयर होते हैं, कितने होते हैं, चार होते हैं, पाँच होते हैं, छः होते हैं या सात होते हैं। तो मैं आपको बताऊं तो यहाँ पर आपको सात लेयर देखने को मिलेंगे और इनकी प्रत्येक लेयर का अलग-अलग नाम है। जैसे मैं कुछ उदाहरण बता देता हूँ। जो पहला लेयर है इसे कहा जाता है फिजिकल लेयर, दूसरा लेयर जो है इसे कहा जाता है डाटा लिंक लेयर, तीसरा को कहा जाता है नेटवर्क लेयर, चौथा को ट्रांसपोर्ट लेयर। चलिए मैं शुरू बताता हूँ। जो पहला लेयर होगा ना उसे कहा जाता है फिजिकल लेयर, दूसरा लेयर को कहा जाता है डाटा लिंक लेयर, तीसरा जो लेयर होता है इसको कहा जाता है नेटवर्क का ये लेयर है ट्रांसपोर्ट लेयर, चौथा हो गया, पांचवा हो गया आपका सेशन का लेयर, छठा हो गया आपका प्रेजेंटेशन का लेयर और सातवां हो गया एप्लीकेशन का लेयर। देखिए यदि समझ में नहीं आया है कोई दिक्कत नहीं है, जब हम इंटरनेट पढ़ेंगे, संचार पढ़ेंगे, कम्युनिकेशन पढ़ेंगे, तो मैं ये सारी बातें जो यहाँ पर कर रहा हूँ आपको वहाँ पर बेहतर ढंग से समझाने का प्रयास करूँगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या है, संग्रहित प्रोग्राम वाले प्रथम कंप्यूटर की संरचना किसके द्वारा की गई थी? संग्रहित मतलब अंग्रेजी में बता देता हूँ, स्टोर्ड प्रोग्राम। स्टोर्ड प्रोग्राम किसने दिया था? Option number A, B, C या डी, कौन सा सही है? तो जो ऑप्शन नंबर सी है वान न्यूमन, इनका पूरा नाम था डॉक्टर जॉन वान न्यूमन। अब इनके बारे में आपको बता दूं कि आधुनिक कंप्यूटर के निर्माण में ब्लेज पास्कल के बाद सबसे ज़्यादा योगदान जो है इन्हीं का है। क्यों? क्योंकि इन्होंने क्या किया पता, इन्होंने जो प्रोसेसिंग होता है ना, देखिए पहले तो बता दो कि जब प्रारंभ में कंप्यूटर बने तो जो वहाँ प्रोसेसर बनाए गए उन्हें तो जीरो व वन का रूप दे दिया गया, क्योंकि जो सीपीयू था वो क्या, उस समय का जो प्रोसेसिंग का डिवाइस था वो क्या था, इस आधार पर मशीनी भाषा का तो रूप दे दिया गया, लेकिन, लेकिन डाटा को जीरो व वन के फॉर्म में संग्रहित करना, इस फॉर्म में लाने का जो श्रेय था दिया जाता है ये। अब जब, जब डाटा को इस रूप में संग्रहित, डाटा को इस रूप में रखा जाना संभव हो गया, तभी जा करके इस प्रकार की मेमोरी का निर्माण संभव हो सका, इलेक्ट्रॉनिक मेमोरी का। तो कहा जाता है कि ब्लेज पास्कल के बाद आधुनिक कंप्यूटर के निर्माण में इनका सबसे ज़्यादा योगदान था। तो अब मुझे बताएं कि स्टोर्ड प्रोग्राम कंसेप्ट पर बना सबसे दुनिया का सबसे पहला कंप्यूटर कौन था? ऑप्शन दे देता हूं, यूनिवैक था, इडसैक था, इडवैक था या मैनियक था? कौन था? तो ये था आपका इडवैक। ये पहला दुनिया computer था जिसमें प्रोग्राम को पहले से ही स्टोर किया गया था। फुल फॉर्म याद रखेंगे, electronic discrete variable automatic computer. UNIVAC को आप जानते हैं, यूनिवर्सल ऑटोमेटिक computer. इडसैक जो है वो क्या दिखाता है? Electronic discrete stored, stored program automatic computer. और मैनियक, तो मैं बता दूं कि इन्होंने ये जो कंसेप्ट था विकसित किया, विकसित किया और इनके द्वारा इनकी निरीक्षण में एक, एक computer का निर्माण हुआ जिसका नाम पड़ा मैनियक। और इसके बारे में खास बात क्या है कि जब इसका निर्माण 1952 में हुआ तो वह उस समय का सबसे तेज गति से चलने वाला computer था। तो इसका फुल फॉर्म हो सकता है आपसे पूछ दे मैनियक का। जब मैं वहाँ पर, जब हम लोग पीढ़ियाँ पढ़ रहे थे, जब हम लोग computer की पीढ़ियाँ पढ़ रहे थे तो मैंने आपको मैनियक के बारे में बताया था। या जब हम computer का उद्भव पढ़ रहे थे तो मैंने आपको मैनियक के बारे में बताया था कि इसका निर्माण डॉक्टर वान न्यूमन ने इनके द्वारा किया गया था। और इसका फुल फॉर्म जो था यदि पूछ लिया जाए तो याद क्या रखेंगे, इसका फुल फॉर्म है mathematical analyser numerical integrated automatic computer. इसे बनाया गया था 1952 में और वह ये जो computer था अपने समय का सबसे तेज चलने वाला computer था और ये इसी कंसेप्ट पर आधारित था। पर यदि आपसे प्रश्न ये पूछ दिया जाए कि दुनिया का पहला computer जो इस, इस ये जो, ये जो कंसेप्ट है ना इस पर बनाया गया था, तो आप बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? सही उत्तर होगा इडवैक। ये दुनिया का पहला computer था जहां पर डाटा को स्टोर किया गया था, सॉरी डाटा प्रोग्राम को पहले से स्टोर किया गया था। स्पष्ट हो गई बातें, आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है आपका, सी डैक भारत द्वारा पहली बार, सी डैक भारत द्वारा पहली बार विकसित सुपर computer निम्नलिखित में से कौन सा है? कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर सी जो है इस प्रश्न का सही उत्तर है। चलिए मैं आपको सी डैक के बारे में बताता हूँ। सी डैक क्या है? तो सी डैक जो था ये आपको मिलेगा, ये भारत में क्या था कि एक संगठन है जो क्या करता है, जो का, क्या कार्य किया, इन्होंने भारत के लिए सुपर computer का निर्माण किया। इसका जो फुल फॉर्म है ये है centre for development of advance computing, advance computing. और इसने क्या किया, स्वयं से कहा जा सकता है कि ये स्वदेशी, स्वदेशी सुपर computer का इन्होंने निर्माण किया। अब इसका निर्माण जब था ये 1991 में किया गया था, परम एट थाउजेंड ये पहला था।
चलिए आगे बढ़ते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं कि ये परम जो है ये परम सीरीज है, इसके अंतर्गत अर्थात यहाँ पर इस नाम से अन्य कई प्रकार के कंप्यूटर लायक बनाए गए, मतलब कि इस नाम से कई प्रकार के सुपर कंप्यूटर बनाए गए इसी के द्वारा, इसी संस्था के द्वारा, जिसमें से आप देखेंगे परम 8000, पर, परम 8600, परम 9900, परम युवा, परम पदम, परम युवा द्वितीय, और सबसे जो लेटेस्ट है ना इस श्रृंखला के अंतर्गत जो बनाया गया सुपर कंप्यूटर उसमें सबसे लेटेस्ट लेटेस्ट देखेंगे तो ये है आपका परम ईशान, परम ईशान, परम ईशान। आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि ये जो अनुपम सीरीज के अनुपम सीरीज के जो सुपर कंप्यूटर है किसके द्वारा बनाया गया था? बार्क द्वारा, डीआरडीओ द्वारा, या अनुराग अनुराग ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, या ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो हमें कमेंट करके इस प्रश्न का उत्तर बताएंगे। आगे बढ़ते हैं, इस प्रश्न को हम लोग देखते हैं। अगले प्रश्न को, पहली पीढ़ी के कंप्यूटरों में निम्नलिखित में किसका इस्तेमाल किया गया था? बताइए किसका प्रयोग किया गया था? ऑप्शन ए सही है, बी सही है, सी या डी। तो किसका प्रयोग किया गया था? Option number A, vacuum tube का प्रयोग किया गया था। किस रूप में? प्रोसेसिंग के डिवाइस के रूप में। समझा देता हूँ, मुश्किल कुछ नहीं है। वर्तमान समय में बताइए कंप्यूटर प्रोसेसिंग का कार्य कौन करता है? तो आप कहेंगे सीपीयू करता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट ये कार्य करता है। पर उस समय जब पहली पीढ़ी कंप्यूटर बने, समय क्या है? 1942 से लेकर 1956। तो इस समय प्रोसेसिंग का डिवाइस क्या था? तो ये था वैक्यूम ट्यूब। स्पष्ट होंगे। उस समय इसे, जैसे मैं बता दूं, वाल्व भी कहा जाता था, है ना, और साथ में हिंदी में कहा जाए निर्वात नालिका। हो सकता है आपका एग्जामिनर आज प्रश्न पूछे और यहाँ वैक्यूम ट्यूब शब्द का प्रयोग ना करके आपको निर्वात नालिका का प्रयोग करे तो भ्रमित ना हो। निर्वात नालिका ये वैक्यूम ट्यूब का हिंदी रूपांतरण है। आप मुझे बताएं कि ये इंटीग्रेटेड सर्किट या ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर का प्रयोग कब हुआ? दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर में। इसका प्रयोग कब कब हुआ? आईसी सर्किट का, इंटीग्रेटेड सर्किट का तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर। माइक्रोचिप का प्रयोग, चिप्स का प्रयोग कब हुआ? चौथी पीढ़ी के कंप्यूटर में। स्पष्ट होंगे। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। ये पूछा गया था, देखिए 2012 में जब एग्जाम लिया गया तो यहाँ पर एक प्रश्न पूछा गया था, किससे? ब्राउजर, इंटरनेट ब्राउजर से। आप बताइए विंडोज के अंदर में आपका डिफॉल्ट ब्राउजर क्या होता है? कौन होता है? Internet explorer, internet explorer. तो यहाँ प्रश्न क्या पूछा गया था, इसको देखते हैं। नई जारी ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज 8 का डिफॉल्ट इंटरनेट ब्राउजर कौन सा है? उसमें का प्रश्न था। अब जो है विंडोज 10 ये है हमारा कंप्यूटर में, हम वर्तमान समय कंप्यूटर में किस ऑपरेटिंग सिस्टम का हम लोग प्रयोग कर रहे हैं? विंडोज 10। अब तो विंडोज 11 का भी जो है, 11 जो भी है, 11 जो है वह बाजार में उपलब्ध हो चुके हैं, पर वर्तमान समय में अधिकतर हम लोग विंडोज 10 का ही प्रयोग करते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम के रूप में।
तो यहाँ विंडोज 8 के लिए डिफ़ॉल्ट इंटरनेट ब्राउजर कौन सा है? I E nine, I E ten, I E eleven, I E eight. बताइए क्या होगा इस प्रश्न का सही उत्तर। वैसे मैं बता दूं, यह है इंटरनेट एक्सप्लोरर, शॉर्ट फॉर्म में लिख रखा है I R E, Internet Explorer. कौन सा इस प्रश्न का सही उत्तर होगा? तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। इस प्रश्न का सही उत्तर ये होगा, ना कि विंडोज 8। चलिए समझाता हूँ। विंडोज के अब तक कई सारे संस्करण आए हैं, कई सारे, एक्सपी आया, मिलेनियम आया, फिर उसके बाद नामकरण जो था वह अंक, अंकों के आधार पर किया गया। हिंदी गणित के जो अंक होते हैं उनके आधार पर Windows 1, Windows 2, Windows 3, Windows 7, 8, 9, 10। वर्तमान समय में किसका प्रयोग हो रहा है कंप्यूटर में? विंडोज 10 का। विंडोज 10 क्या है? विंडोज क्या है? एक प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है। स्पष्ट हो गए होंगे। तो मैं अब आपसे प्रश्न ये पूछ रहा हूँ कि वर्तमान समय में आपका कंप्यूटर में प्रयोग हो रहा है विंडोज 10, अब यहाँ डिफॉल्ट ब्राउजर के रूप में बताइए कौन सा होगा? 10 होगा, 8 होगा या 11 होगा? तो ये ऑप्शन नंबर जो सी है ये सही होगा। अब वर्तमान समय में जो आप कंप्यूटर प्रयोग कर रहे हैं ना, वहां पर आपको ये वर्जन देखने को मिलेगा इंटरनेट ब्राउजर, मतलब कि इंटरनेट, इंटरनेट एक्सप्लोरर का ये वर्जन आपको देखने को मिलेगा, इंटरनेट एक्सप्लोरर 11। समझ गए होंगे। अगले बात करते हैं, अगली बात में अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या है? ब्राउजर में होम बटन से क्या होता है? प्रश्न पूछा गया, आपके ईमेल पते को ईमेल संदेश में शामिल करता है, ये आपको पिछली देखी गई वेबसाइट पर ले जाता है, या ऑप्शन सी सही है, आपके द्वारा निर्दिष्ट प्रारंभिक पेज की सामग्री प्रदर्शित करता है, या ऑप्शन डी आपके होम एड्रेस का टेक्स्ट बॉक्स में प्रविष्ट करता है। तो जो इस प्रश्न का जो सही उत्तर था ये था ऑप्शन नंबर सी, आपके द्वारा निर्दिष्ट जो प्रारंभिक पेज है उसमें जो सामग्री है ये आपको दिखाएगा। आप ब्राउजर चला रहे हैं, मांग चला जाए, कोई ब्राउजर चला रहे हैं, मोबाइल में चला रहे हैं, कंप्यूटर में चला रहे हैं, इंटरनेट एक्सप्लोरर चला रहे हैं, गूगल चला रहे हैं, क्रोम चला रहे हैं या ओपेरा चला रहे हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, वहाँ आपको होम का बटन मिलेगा। आप जैसे ही होम के बटन से होम, होम का बटन क्लिक करेंगे तो वैसे स्थिति में आपको ये जो प्रारंभिक पेज होता है आपके, आपका, आपका जो प्रारंभिक पेज होता है किसका, वेब ब्राउजर का, आपको वो प्रारंभिक पेज बहुत दिखाने लगेगा, वहाँ जो सामग्री होगी वो आपको दिखाने लगेगा। बात स्पष्ट होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक प्रश्न पूछता हूँ, शायद मैंने आपको इसके प्रश्न का उत्तर पहले से पता ही होगा और साथ ही मैंने इसके बारे में चर्चा किया है। आपके कंप्यूटर में विंडोज़ का ऑपरेटिंग सिस्टम है तो वहाँ पर डिफ़ॉल्ट रूप में कौन सा, कौन सा ब्राउज़र होगा, ब्राउज़र होगा ये बताइए। और मोबाइल में डिफ़ॉल्ट रूप में कौन सा ब्राउज़र आपको देखने को मिलेगा, वेब ब्राउज़र। इन दोनों प्रश्नों का उत्तर आप कमेंट करके बताएंगे। M I M E text file किस एक्सटेंशन से सेव की जाती है? पहले तो इसका फुल फॉर्म मैं आपको बता देता हूं कि इसका फुल फॉर्म क्या होगा। तो इसका फुल फॉर्म होगा multi purpose Purpose internet internet mail extension, multipurpose internet mail extension, extension, extension. तो ये फुल फॉर्म हो गया। अब आपसे पूछ ये रहा है कि M I M E text, multipurpose internet mail extension, text file किस एक्सटेंशन से सेव की जाती है? एच एम टी एक्सटेंशन में, एच टी एम एल एक्सटेंशन में, या टी एच एम एक्सटेंशन में, या M E E M M E extension में? तो आप बताइए, बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा। तो यदि मैं बताऊं आपको इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, एच टी एम एल एक्सटेंशन में। एक्सटेंशन हमें क्या बताता है? एक्सटेंशन हमें ये बताता है कि दस्तावेज को किस फाइल फॉर्मेट में सेव किया गया है। आप मुझे बताइए कि द-, एक कंप्यूटर में इस डाटा को स्टोर करना है, इमा-, दस्तावेज को स्टोर करना है, तो हमारे पास कितने सारे फॉर्मेट होते हैं? कई सारे फॉर्मेट होते हैं, जैसे पीडीएफ हो गया, ये सारे फॉर्मेट ही तो है जहां पर हम डाटा को स्टोर करते हैं। पीडीएफ का हो गया, पीपीटी हो गया, डॉक एक्स हो गया, डॉक एक्स हो गया, H T M L भी, एच टी एम एल भी एक प्रकार का फॉर्मेट है। वैसे तो एक लैंग्वेज है जिसमें क्या होता है कि हम वेब पेज के क्या कर सकते हैं, एच टी एम एल से हम क्या कर सकते हैं, यह एक प्रकार का लैंग्वेज है, कंप्यूटर की एक भाषा है जिससे हम वेबसाइट बना सकते हैं, या मैं ये कहूँ वेब पेज को बना सकते हैं। स्पष्ट हो गए होंगे। आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको एच टी एम एल के बारे में बताया। तो ये जो है ना, ये जो बोल रहा है यहाँ पर इस प्रकार सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा। जब इस टेक्स्ट में M I M E text file में किस कौन सा एक्सटेंशन सेव किया जाएगा, एच टी एम एल extension में इसे सेव किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। उस तकनीक का नाम बताइए जिसका इस्तेमाल किसी ईमेल को अनधिकृत व्यक्ति द्वारा पढ़ने से बचने में किया, बचाने में किया जाता है। आप चाहते हैं कि आपके ईमेल को अन्य व्यक्ति ना पढ़ पाए, तो वैसी स्थिति में आपको कौन से सेटिंग, कौन सी तकनीक अपनानी होगी, या आपका जो ईमेल है, आप गूगल का अधिकतर कोई गूगल का या तो अन्य किसी, जो ईमेल की सुविधाएं देते हैं कंपनियां, या तो याहू का या तो गूगल का, इनके ईमेल का, ईमेल, ईमेल के वेबसाइट का आप लोग प्रयोग करते हैं, उनके सर्वर का प्रयोग करते हैं। तो वो कंपनी क्या करती है कि आप किसी व्यक्ति को ईमेल भेज रहे हैं और वह कोई अन्य व्यक्ति जिस व्यक्ति को भेजे वही व्यक्ति केवल पढ़ पाए, अन्य कोई व्यक्ति ना पढ़ पाए, तो वैसी स्थिति में यहाँ पर कौन सा तरीका, कौन सी तकनीक अपनाई जाती है? ऑप्शन नंबर ए अपनाई जाती है, बी या सी या डी। क्या होगा? इंस्क्रिप्शन होगा, डिस्क्रिप्शन होगा, ईमेल सिक्योरिटी होगा या प्रोटेक्शन होगा। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इंस्क्रिप्शन, अर्थात हम क्या यहाँ पर क्या कहता है कि आपके मैसेज को इनक्रिप्ट कर दिया जाता है। इनक्रिप्ट का मतलब पता है क्या होता है कि इसे कोड में बदल दिया जाता है, आपके मैसेज को कोड में बदल दिया गया, और वह व्यक्ति जिससे आपने मैसेज भेजा है, हम्म, यदि उसको पढ़ना है ना तो उसके पास डिस्क्रिप्शन का की होना चाहिए, तभी उस, उसको क्या कर सकता है, वो पढ़ सकता है। अन्य कोई तीसरा व्यक्ति जो है इसे पढ़ नहीं पाएगा, क्योंकि इसे क्या किया गया, इस मैसेज को कोड में परिवर्तित कर लिया गया है, इनक्रिप्ट कर दिया गया है।
स्पष्ट हो गया बात। ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या है, निम्नलिखित में कौन सा ईमेल का ईमेल ईमेल का पता का सही रूप है? कौन होगा? ए, बी, सी या डी। ज़्यादा मुश्किल प्रश्न नहीं है, आप जानते हैं कि ईमेल का पता क्या होता है। पहले तो उस व्यक्ति, कोई व्यक्ति क्या क्या चाहता है कि अपने ईमेल का नाम लिखे, तो सबसे पहले तो ये नाम हो जाएगा आपका। बाद में कि उसके यहाँ पर आप देख सकते हैं एट the mail, ये जो है एक्सटेंशन आपको दिखा रहा है, ये एक्सटेंशन दिखा रहा है। तो क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी जो होगा इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अगले प्रश्न को देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा एक इंटरनेट ब्राउजर है? ब्राउजर बोल रहा है, वेब ब्राउजर बोल रहा है, अर्थात आप क्या कर सकते हैं, इस वेब ब्राउजर पर जाके इंटरनेट का, इंटरनेट में सर्फिंग कर सकते हैं। तो बताइए कौन सा होगा? Task bar, Windows Explorer, W, अभी मैंने बताया आपको है कौन सा है, option number D Internet Explorer. अगला प्रश्न देखते हैं, एम एस एक्सेल 2007 में यदि आप एक सेल के मान के आधार पर फॉन्ट कलर बदलना चाहते हैं तो निम्नलिखित में से क्या किया जाना चाहिए? आइए यहाँ पर देख लेते हैं इसको ठीक से। आप देखिए यहाँ आपको ऑप्शन दिख रहे होंगे। चलिए पहले प्रश्न में आपको फिर पढ़ के समझाता हूँ। एम एस एक्सेल 2007 में यदि आप एक सेल के मान के आधार पर फॉन्ट कलर, मतलब साधारण से बोल रहा है, कुछ मत करें, आपको कोई सेल में वहाँ पर जो कंटेंट लिखा हुआ है उसके कलर को बदलना है, समझ गए होंगे। तो यहाँ पर जो विकल्प नीचे में लिखे हुए उनमें से किस विकल्प का आप चुनाव करेंगे? ऑप्शन ए देख लेते हैं। ऑप्शन ए हम लोग सेल का, सेल का हम चयन करेंगे, पहला उस, उस सेल का चयन करेंगे जहां पर हम उसका कलर बदलना है, उसके वहां पर जो, जो टेक्स्ट लिखा है उसके कलर को बदलना है। उस सेल का चुनाव तो हो गया। सारे ऑप्शन में आप देखिए सेल का चुनाव चयन कर, कर रखा गया है। उसके बाद अब देखिए, उसके बाद अब कहाँ जाएंगे, फॉर्मेट मेन्यू में जाएंगे, होम मेन्यू में जाएंगे, देख लेते हैं फॉर्मेट मेन्यू में जाएंगे, होम मेन्यू में जाएंगे, होम मेन्यू में, होम मेन्यू पर देखिए यहाँ पर दो जगह होम मेन्यू और होम मेन्यू दे रखा है, आगे भी हम पढ़ेंगे उसके बाद, या हम जाएंगे पेज लेआउट पर। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? तो यहाँ पर आपको यदि मान के चला जाए आपको जाना है, आपको क्या करना है, एक सेल में कोई टेक्स्ट लिखा हुआ है तो पहले तो उस सेल का हम चुनाव कर लेंगे और वहाँ पर आपने जो कुछ भी लिखा हो उसकी, उसके फॉन्ट का, उसको वहाँ पर जो अक्षर लिखे उसके फॉन्ट का कलर आपको बदलना है। तो वैसी स्थिति में क्या करना होगा, आपको होम मेन्यू पर जाना होगा। पहले आपको होम मेन्यू पर जाना होगा और होम मेन्यू पर जाना, होम मेन्यू तो हम लोग, हम लोग चले गए, पर यहाँ पर आपको यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको कंडीशनल फॉर्मेटिंग का है और दूसरा आपका है यहाँ पर स्टाइलिश का चयन करने के लिए बोला गया। तो आप बताइए इनमें से किस पे जाएंगे, बी ऑप्शन सही है कि या सी ऑप्शन सही है? तो जो ऑप्शन नंबर बी है आपको कंडीशनल फॉर्मेटिंग का चयन करना पड़ेगा, तब जा कर के ही आप जो सेल का चुनाव किए हैं वहाँ पर जो भी आपने टेक्स्ट लिखा है, जो भी टाइपिंग किया है, उस टाइपिंग को, उस अक्षरों को क्या कर सकते हैं, उसके कलर को आप बदल सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो बी है इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। आप क्या करेंगे इसके लिए, उस सेल का पहले चयन करेंगे और वहाँ जो टेक्स्ट लिखा हुआ है फिर उसके बाद चुनाव कर लिया हमने उस सेल का, और फिर उसके बाद हम जाएंगे ऊपर में। ऊपर में आपने देखा होगा टाइटल बार का नीचे में आपको देखने को मिलेगा मेन्यू बार, है ना, मेन्यू बार देखने को मिलेगा और यहीं पर आपको मिलेगा होम का टैब, होम का बटन मिलेगा। और जब होम का बटन में आप जाएंगे तो यहाँ पर कई सारे विकल्प होते हैं। जब आप कर, अपने क्या बोलते हैं कि माउस को आप यहाँ ले जाएंगे ना, तो आपको यहाँ पर जब सिर्फ क्लिक करेंगे तो कई सारे विकल्प मिलेंगे। तो वहाँ पर एक विकल्प होगा कंडीशनल फॉर्मेटिंग का, आप इसका चयन करेंगे और उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पर ये जो है मैनेज रूल्स ये कर लेंगे। उसके बाद आपका जो टेक्स्ट का फॉन्ट का जो कलर है वो बदल सकते हैं आप है। अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या है, क्लिप आर्ट शामिल करने के लिए निम्नलिखित में किस मेन्यू का प्रयोग किया जाता है? किसका प्रयोग किया जाता है? इंसर्ट का, ऐड का, सेलेक्ट का, एडिट का। क्लिप आर्ट है क्या? साधारण से बताऊं, चित्र। एम एस वर्ड के पास बता दो, पहले तो ये प्रश्न जो है एम एस वर्ड से जुड़ा हुआ है। अब आप क्या चाहते हैं, एम एस वर्ड में कार्य कर रहे हैं किसी फोटो को, यहाँ पर आप टेक्स्ट, एक फोटो को लाया आपने और वहाँ पर उसके आसपास में टेक्स्ट लिखना चाहते हैं, तो ये फोटो आपको कई सारे फोटो का संग्रह होता है एम एस वर्ड में। हाँ, आप वहाँ से जा सकते हैं, आपके पास ये विकल्प होता है, वहाँ से फोटो लाया आपने, क्या किया, उस फोटो को वहाँ पर फिल कर दिया। तो इसके लिए आपसे वही पूछ रहा है कि कहाँ जाएंगे, किस टैब में हम जाएंगे। तो मैं आपको बता देता हूँ, स्पष्ट कर देता हूँ। <coughs> सबसे ऊपर में आपको मिलेगा टाइटल बार, उसके नीचे मिलेगा आपको मेन्यू बार, और यहाँ पर आपको कई सारे बटन होंगे, या हम कह सकते हैं टैब, क्योंकि हम लोग एम एस वर्ड जब पढ़ते हैं तो वहाँ पर क्या होता है, टैब शब्द का प्रयोग प्रयोग बार बार होता है, पर हम टैब नहीं कहेंगे, बटन कहेंगे। तो मेन्यू बार में आपको कई सारे बटन मिलेंगे, और ये जो सारे बटन होते हैं ना, हमें कोई ना कोई विशेष प्रकार के क्या करते हैं, कई सारे विकल्प हमें उपलब्ध करवाता है, और उसके माध्यम से हम क्या कर सकते हैं, फॉन्ट का कलर का चेंज कर सकते हैं या फॉन्ट का कलर बढ़ा सकते हैं, और ना जाने अपने दस्तावेज को आकर्षक बनाने के लिए अन्य कई सारे विकल्प होते हैं यहाँ पर हमारे पास। तो यहाँ पर मेन्यू बार के अंदर में आपको सेकेंड रो में मिलेगा इंसर्ट का टैब, इंसर्ट का बटन, और यहीं पर आप जाएंगे और उसके बाद आप क्लिप आर्ट को यहाँ पर शामिल कर सकते हैं। बातें स्पष्ट हो गई। अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या है, अगला प्रश्न हमारा क्या है कि उस विकल्प की पहचान करें जिसके प्रयोग से हम एकल टेम्पलेट फॉर्म से एकाधिक एक, एक से अधिक तथा संभावित रूप से बड़ी संख्या में दस्तावेज का निर्माण कर सकते हैं। ऑप्शन आपका लिखा हुआ है यहाँ पर, ऑप्शन ए सही है, copy paste, save as, cell merge या ज्वाइन। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, मेल मर्ज। आप थोड़ा भ्रमित हो गए होंगे इस प्रश्न को जब आप पढ़े होंगे तो आप समझ नहीं पा रहे होंगे कि यह प्रश्न कहना क्या चाहता है एक्चुअली में। तो बस मैं आपको बताना ये चाह, बस साधारण से यदि मैं आपको बताना चाहूँ, आपने एक दस्तावेज तैयार किया और आप चाहते हैं कि इस दस्तावेज का बड़ी संख्या में दस्तावेज, उस संख्या मतलब कि वो जो दस्तावेज बनाया तो आपने कई सारी कॉपियाँ बनाना चाहते हैं, संभव नहीं है। कॉपी और पेस्ट करने के लिए आप बैठेंगे तो इतना कर पाना संभव नहीं है। इसके लिए हम लोग प्रयोग करते हैं पता क्या, मेल मर्ज का। मेल मर्ज का यहाँ पर क्या होता है, जिस व्यक्ति को भी मेल करना है, आप चाहे हजारों व्यक्ति का हजारों व्यक्तियों का मेल का आपके पास मेल करने का जो आईडी होता है पता है, तो सारे का नाम लिख दीजिए और यहाँ पर जो दस्तावेज आप उन व्यक्तियों को भेजना चाहते हैं, कुछ मत कीजिए, उन सारे दस्तावेज को, उस दस्तावेज को क्या कर सकते हैं आप सभी व्यक्तियों को भेजेंगे। पर आपका computer क्या करेगा, उसके पहले वो सारे दस्तावेज की कॉपियाँ बनाएगा, तब जाकर के प्रत्येक व्यक्ति को क्या किया जाएगा, वह दस्तावेज भेजा जाएगा। और यही चीज़ कहलाती है मेल मर्ज। एक साथ कई व्यक्तियों को, एक दस्तावेज है तो आप एक साथ कई व्यक्तियों को, हजारों व्यक्तियों को, 200 व्यक्तियों को, 100 व्यक्तियों को, 2 व्यक्तियों को, एक व्यक्ति को, कितने भी व्यक्ति को क्या कर सकते हैं आप उस दस्तावेज को भेज सकते हैं विभिन्न प्रकार, विभिन्न व्यक्तियों को। बात स्पष्ट होगी तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा। आगे प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या कहता है, दिया गया है कि आपके, आपको एक्सेल में डेटा को सॉर्ट फिल्टर इन का, डेटा को सॉर्ट फिल्टर इन कार्यों को करने के लिए एक्सेल की कौन सी विशेषता आपकी सहायता करेगी। आपको क्या करना है, डेटा को क्या करना है, सॉर्ट करना है। सॉर्ट मतलब असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में कर, लाना है आपको, मतलब छोटा से बड़ा, बड़ा से छोटा लाना है असेंडिंग डिसेंडिंग में। तो वैसे स्थिति में आपको यहाँ पर कमांड दे रखा है ना, ऊपर में आप देखेंगे कमांड होगा, तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, तो वहाँ पर आपको पूछ रहा है कि यहाँ पर आप किस कमांड का प्रयोग करेंगे, किस टैब का प्रयोग करेंगे, किस बटन का प्रयोग करेंगे। यही आपसे प्रश्न पूछ रहा है यदि मैं साधारण रूप से अपने करना चाहूँ तो। तो इसके लिए आप करेंगे क्या, आप क्या करेंगे कि यहाँ पर आप यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर आपको पता है कि टाइटल बार के नीचे में होता है आपका मेन्यू बार, और यहीं पर आपको देखने को मिलेगा, आपको यहाँ पर मेन्यू बार के नीचे में आपको मिलेगा क्या चीज, रिबन। और रिबन में क्या होगा कि रिबन में आपको एक टैब मिलेगा डेटा का, आप वहाँ पर जाइए, उसके बाद फिल्टर में जाइए और उसके बाद आप ये सारे कार्य कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो ए है, ए जो है इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या है, निम्नलिखित में कौन सा एमएस ऑफिस, ऑफिस एक का एक, हम यहाँ पर लिखता हूँ, का एक डेटाबेस मैनेजर है, का डेटाबेस मैनेजर है, डेटाबेस मैनेजर है। एक्सेस है, आउटलुक है, एक्सेल है या पावर पॉइंट है, तो कौन है? तो ऑप्शन नंबर ए जो है इस प्रश्न का सही उत्तर है। क्यों? ये, ये डाटा का प्रबंधन करने वाला एमएस ऑफिस के अंतर्गत में एक सॉफ्टवेयर है। जैसे हमने एमएस ऑफिस पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था कि एमएस ऑफिस क्या है, ये सॉफ्टवेयर का समूह है या बंडल के रूप में माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के द्वारा आपको दिया गया, जिसके अंतर्गत कई प्रकार के सॉफ्टवेयर होते हैं। दस्तावेज बनाने के लिए वर्ड का सॉफ्टवेयर होगा, प्रेजेंटेशन बनाने के लिए एक्सेल का सॉफ्टवेयर, सॉरी पावर पॉइंट का सॉफ्टवेयर होगा, स्प्रेडशीट बनाने के लिए एक्सेल का सॉफ्टवेयर होगा, डाटा का प्रबंधन के लिए एक्सेस का सॉफ्टवेयर होगा, और किसी व्यक्ति, किसी व्यक्ति को मेल भेजने के लिए ये होगा आपका आउटलुक का, आउटलुक का सॉफ्टवेयर। तो सारी बातें जो यहाँ मैंने बताई आप समझ गए होंगे। आउटलुक का प्रयोग किस रूप में होता है, पर्सनल इंफॉर्मेशन को वहाँ पर, अ, अ, स्टोर करने के लिए, बनाने के लिए पर्सनल स्टोर को उस रूप में प्रयोग किया जा सकता है, और या तो किसी व्यक्ति विशेष को मेल करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है आउटलुक का। पावर पॉइंट का प्रयोग किस रूप में हो रहा है, तो ये जो सॉफ्टवेयर हमें किस तरह का, किस तरह का, अ, कार्य करने में हम, हमें सक्षम बनाता है, तो यहाँ पर इस, अ, ऐप में जाकर के आप क्या कर सकते हैं, प्रेजेंटेशन बना सकते हैं। मतलब स्लाइडों के माध्यम से आप क्या कर सकते हैं, एक आकर्षक प्रेजेंटेशन तैयार कर सकते हैं। और एक्सेल में क्या होता है, तो इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट बनाने का ये एक प्रकार का ऐप है। यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, स्प्रेडशीट बना सकते हैं। बात स्पष्ट हो गए, हो गए होंगे। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। यह प्रश्न आपसे पूछा गया है नंबर सिस्टम से। क्या है प्रश्न, देख लेते हैं। किसी बाइनरी संख्या के दो संपूरक कॉम्प्लीमेंट की गणना कैसे की जाती है। ऑप्शन ए सही होगा, बी सही होगा, सी या डी। तो ऑप्शन नंबर जो बी है इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अगले, अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या है, दशमिक के नौ को बाइनरी सिस्टम में किस प्रकार प्रस्तुत किया जाता है। देखिए मतलब सीधा पूछा है। जब आप नंबर सिस्टम को यदि आपने पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि दशमलव को बाइनरी या बाइनरी को दशमलव को में किस प्रकार बदला जाता है। मैंने आपको वहाँ पर विस्तार पूर्वक वहाँ पर चर्चा की है इसके बारे में। तो यहाँ पर इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा, one zero one zero one. पर मैं, मैं आपको स्पष्ट कर दूँ, यहाँ पर मैं शॉर्ट में आपको बताता हूँ। चलिए कि हम लोग कैसे यहाँ पर दशमलव को, कोई संख्या दशमलव में दे रखी है और हमसे बाइनरी रूप से पूछे तो हम कैसे उसको बदल सकते हैं। तो कुछ मत करें, ये आपका दशमलव का नंबर हो गया नौ, इसको दो से विभाजित करना प्रारंभ करें और यहाँ जो शेष बचेगा यहाँ पर लिखते चले जाए। चलिए देखते हैं, तो दो चौका आठ हो जाएगा, शेषफल कितना बच गया, नौ में आठ जाएगा और आठ मतलब आठ में नौ में आठ घटाएंगे कितना बच जाएगा शेषफल, एक बच जाएगा। अब चलिए क्या कि जो भागफल हमारा निकला फिर से दो से विभाजित करें कितना आ जाएगा, दो, दो दूना चार, चार, शेषफल कुछ बचा नहीं, जीरो आ गया। आगे बढ़ते हैं, फिर दो को हमें भागफल मिला, हमारा निकला कितना, दो। अब इसको भागफल को भी लोग दो से क्या करेंगे, फिर से विभाजित करेंगे, दो एक का दो, क्या शेषफल बचा, बोलेंगे नहीं शेषफल नहीं बचा, तो यहाँ पर फिर से जीरो हो जाएगा। चलिए अब जो भी भागफल निकला फिर से इसे दो से विभाजित करें, जो ये भागफल, ये प्रक्रिया दोहराते रह जानी है जब तक जो भागफल है वह जीरो ना हो जाए। अब मुझे बताइए, एक को दो से विभाजित किया जा रहा है, अब भागफल क्या होगा, तो आप भागफल तो जीरो हो जाएगा पर शेषफल क्या होगा, एक आएगा। तो यहाँ मैं यहाँ लिख सकता हूँ नीचे में एक, एक लिखता हूँ, आप देख पा रहे होंगे एक। जब भी छोटी संख्या को बड़ी संख्या से विभाजित किया जाता है तो जानते हैं शेषफल क्या होता है? शेषफल का मान वही होता है जो संख्या जो उस छोटी संख्या का मान होता है। तो अब यहाँ पर आप इसे समझ गए होंगे। अब ऊपर से नीचे, ऊपर से नीचे यहाँ वन था, ये जीरो था, ये जीरो, ये वन। आप क्या करें, बायां से दायां लिखते चले जाए और ये जो निकला ना परिणाम, यही होगा आपका बाइनरी नंबर। अब अगला प्रश्न भी आपको नंबर सिस्टम से है। अब यहाँ पर आपको डेसिमल अंक दे रखा है और आपसे सॉरी आपको ये देख लीजिए, आपको क्या दे रखा है यहाँ आपसे, अब आपको दे रखा है बाइनरी संख्या, बाइनरी संख्या दे रखा है और आपसे आपको डेसिमल पूछ रहा है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर था, यदि इस प्रश्न का मैं बताऊँ तो ये तो ऑप्शन नंबर सी था, ए, आ, मैंने इसको पहले ही बता दिया था। अब नीचे के प्रश्न को हम लोग देख रहे हैं। यहाँ आपसे पूछा है पता क्या, बाइनरी टू डेसिमल, अर्थात बाइनरी संख्या दे रखा है और आपसे डेसिमल रूप इसका पूछ रहा है कि इसको यदि कन्वर्ट किया जाए तो बताइए क्या इसका मान होगा। तो आप मुझे बताइए क्या होगा। यदि आपने वीडियो देखा होगा तो आप इसे भी करना जानते होंगे। क्या होता है आवश्यक, आवश्यक होता है फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू। चलिए इसके बारे में बता देता हूँ, शॉर्ट में बताता हूँ प्लेस वैल्यू। आइए देख लेते हैं। वन जीरो वन वन ये बाइनरी रूप है, बाइनरी संख्या है। अब मुझे बदलना है इसका दशमलव संख्या में। कैसे बदल सकते हैं? मुझे दो चीज़ चाहिए, एक तो चाहिए फेस वैल्यू चाहिए और दूसरा प्लेस वैल्यू। आप मुझे बताइए किसी भी अंक का फेस वैल्यू क्या होता है, जो उसका अपना मान होता है। इसका मतलब यहाँ कह सकते हैं इन सब का अब क्या हो जाएगा, फेस वैल्यू वन वन वन, मतलब इसका एक, इसका जीरो, इसका एक, इसका जीरो, फेस वैल्यू निकल गया। चलिए अब हम निकालते हैं प्लेस वैल्यू। आप प्लेस वैल्यू हम जब भी निकालेंगे हम लोग इकाई की तरफ से देखेंगे, इस तरफ से देखेंगे, ठीक है, इस तरफ से। तो प्लेस वैल्यू क्या होगा एक का, तो आप बताइए कि किसी भी संख्या अंक का जो स्थानीय मान होता है, जो प्लेस वैल्यू होता है, किस पर निर्भर करता है कि वह अंक कहाँ पर बैठा हुआ है। बात स्पष्ट हो गई होगी। पर हम लोग यहाँ बात कर रहे हैं बाइनरी टू डेसिमल। आप बाइनरी बताइए, बाइनरी नंबर संख्या, बाइनरी नंबर, नंबर सिस्टम में, बाइनरी नंबर सिस्टम में कितने अंक होते हैं? तो आप कहेंगे जीरो और एक होता है। इन दो अंकों से ही सारी संख्याओं को दर्शाया जाता है, सारी संख्याओं को बनाया जाता है, दर्शाया जाता है। बातें तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ये इसका आधार दो होगा। जैसे दशमलव में क्या होता है, आधार दस, क्योंकि वहाँ दस अंकों का प्रयोग किया जाता है दशमलव की संख्याओं को बनाने के लिए। चलिए मैं उदाहरण समझाता हूँ, मैं बता उदाहरण समझाता हूँ। चार हज़ार दो सौ सड़सठ, अब इसका निर्माण बताइए कैसे हुआ। ये है क्या? ये है एक दशमलव की संख्या। क्यों? क्योंकि इसका निर्माण किया गया जीरो से जीरो से नौ तक जो संख्याएं आती है उससे। हाँ, तो आप मुझे बताइए कि यहाँ पर आधार क्या होगा दशमलव संख्या में? दस अंक है, आधार दस होगा। बाइनरी में केवल दो अंक है तो दो आधार होगा। तो आप बताइए कि इन दोनों में, देखिए मैं आपको फिर से स्पष्ट कर दूँ, मैंने इसके बारे में विस्तारपूर्वक आपको चर्चा की वहाँ पर। तो हम यहाँ पर प्लेस वैल्यू को निकालते हैं। प्लेस वैल्यू कैसे निकाला जाता है, आप क्या करें इसे समझना चाहते हैं तो हमारा नंबर सिस्टम का वीडियो जरूर देखें, आप समझ पाएंगे कि किस प्रकार मैं इसको हल कर रहा हूँ। वहाँ मैंने विस्तारपूर्वक इसके बारे में चर्चा की। तो यहाँ पर हम केवल हल पे ही देखते हैं कि इसका हल कैसे निकाल सकते हैं। तो एक का प्लेस वैल्यू क्या होगा इकाई के स्थान पे, तो हम कहेंगे एक होगा। ये क्या होगा, इस एक, एक का, का प्लेस वैल्यू क्या होगा, तो ये हो जाएगा दो का घात एक, मतलब दो हो जाएगा। इसका कितना हो जाएगा, दो घात दो चार हो जाएगा, ये दो का घात तीन हो जाएगा, कितना हो जाएगा आठ। आप बताइए इन दोनों का आप गुना कीजिए, आप फेस वैल्यू पते का फेस वैल्यू प्लेस वैल्यू निकल गया, अब इन दोनों को गुना करें। अब गुना करेंगे तो यहाँ तो आठ आ जाएगा। चलिए मैं वापस ले चलता हूँ, यहाँ देख लेते हैं। अब आ गया हमारा यहाँ पर ये एक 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 हो गया, यहाँ पर क्या हो गया आठ हो गया, ये तो फेस वैल्यू, ये तो फेस वैल्यू हो गया, ये प्लेस वैल्यू हो गया, ये हो गया, ये आठ हो गया, यहाँ चार हो गया, ये दो, ये एक। अब इन दोनों को गुना कर ले, इन दोनों को गुना कर ले, जैसे भी गुना करेंगे ये आ जाएगा आठ, ये हो जाएगा, ये तो जीरो बनाएगा ना, इससे गुना करेगा तो चार जीरो हो जाएगा, ये हो जाएगा दो एक का दो और ये हो जाएगा एक। बातें स्पष्ट हो गए होंगे। तो अब इसको ऐड कर ले, जब इसको ऐड कर क्या करना है, अब इसको ऐड कर ले, जो मान निकल गया इसको क्या करें, जोड़ ले, आठ दो दस एक ग्यारह। तो यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए ग्यारह, अर्थात इसका जो मान होगा दशमलव में क्या होगा, ग्यारह होगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम फंक्शन पेरिफेरल के बीच समन्वय स्थापित करता है? Processor management, security management, communication management या रिसोर्स मैनेजमेंट। बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, रिसोर्स मैनेजमेंट। चलिए मैं आपको पेरिफेरल्स के बारे में बताता हूँ। पेरिफेरल्स क्या होते हैं, जैसे आपने देखा होगा कि जितने भी आउटपुट और इनपुट मेमोरी के उपकरण होते हैं, इन्हें कहा जाता है कि ये पेरिफेरल के उपकरण है, या हम कह सकते हैं कि बाहर जितने भी उपकरण लगाए जाते हैं इनपुट या आउटपुट डिवाइस, उन्हें पेरिफेरल का डिवाइस कहा जाता है। तो यहाँ पर ये आपसे पूछ, ये पूछ रहा है कि ऑपरेटिंग सिस्टम का कौन सा हिस्सा जो इन सारी चीज़ों को नियंत्रित करता है, कौन करता है, रिसोर्स मैनेजमेंट करता है। अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा क्या है, तो यहाँ पर इस प्रश्न का जो सही उत्तर था ऑप्शन नंबर डी था। अगले प्रश्न को देखते हैं, एम एस डॉस किस प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है, किस प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है, single user G U I है या multi user G U I है या single user C U I है या multi user C U I है, क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर जो सी है इस प्रश्न का सही उत्तर होगा single user character user interface, character user interface. चलिए मैं आपको बताता हूँ, सिंगल यूजर जी यू आई क्या हो गया, graphical user interface. Graphical user interface, आप जब विंडोज़ का ऑपरेटिंग सिस्टम चलाते हैं, विंडोज़ का, यदि आपके कंप्यूटर में विंडोज़ का ऑपरेटिंग सिस्टम है तो आप जब जाते होंगे उसे जब ऑन करेंगे कंप्यूटर को तो आप पाएंगे क्या कि वहाँ कई छोटे छोटे आइकन होते हैं। यहाँ पर क्या होता है, यही फीचर है जी यू आई. ये क्या होता है, चित्रों के माध्यम से क्या होता है, कमांड होते हैं, और इन चित्रों के माध्यम से हम क्या कर सकते हैं, कंप्यूटर में आसानी से कार्य कर सकते हैं। तो ये जी हमारा वर्तमान समय का जो विंडोज़ है ना, ये जी यू आई अर्थात ग्राफिकल यूजर इंटरफेस पर आधारित एक फीचर पे आधारित एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। और ये क्या, इसका मतलब ये होता है कि साधारण सा यहाँ पर आइकन बने होते हैं। आइकन का मतलब शॉर्ट कमांड होते हैं, कमांड होते हैं और इनके माध्यम से क्या कर सकते हैं, कंप्यूटर में आसानी से कार्य कर सकते हैं। बात स्पष्ट होगी। पर ये क्या हुआ, सी यू आई मतलब क्या हुआ? यहाँ पर इसका मतलब साधारण सा है कि यहाँ पर कंप्यूटर को निर्देश देने के लिए हमें कमांड को याद रखना पड़ता था, कमांड को याद रखना पड़ता था। और उस समय, यदि मैं उस समय के बारे में बताऊं कि इसका निर्माण हुआ कब था, नाइनटीन एटी के, एटी वन के पास में हुआ था ना। और जब इसका निर्माण हुआ तो उस समय केवल आपके पास ना कंप्यूटर में निर्देश देने के लिए कीबोर्ड ही थे। और यहाँ पर इस ऑपरेटिंग सिस्टम को जब प्रयोग किया जाता था कंप्यूटर में, तो आपको, आप एक यूजर को कंप्यूटर में कार्य करना है तो वैसे स्थिति में उसको बहुत प्रकार के कमांड याद रखने पड़ते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम था इस पर आधारित था, सी यू आई या हम कह सकते हैं T U I, text user interface पर आधारित था। यहाँ पर केवल कमांड के माध्यम से या टेक्स्ट के माध्यम से क्या होता था, कंप्यूटर को निर्देश दिया जा सकता था। बातें स्पष्ट हो गई होगी। वर्तमान समय का जो कंप्यूटर है एम एस विंडोज, यह आधारित है इस पर, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस पर, अर्थात आइकन। आइकन यहाँ पर आइकन होते हैं, चित्र होते हैं और इन चित्रों की सहायता से कंप्यूटर को निर्देश दिया जा सकता है। अब यहाँ निर्भरता नहीं रह गई है केवल किस पर, कीबोर्ड पर। हमें विभिन्न प्रकार के कमांड हमें याद रखने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन यहाँ पर एम एस डॉस के अंदर में विभिन्न प्रकार के कमांड याद होने के बाद ही कंप्यूटर को चलाया जा सकता था। स्पष्ट होंगे। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पर लिखा है निम्नलिखित में कौन सा एक द्विदिशात्मक बाई डायरेक्शनल आई ओ डिवाइस है। आई ओ का मतलब पता है, ये बोल रहा है इनपुट और आउटपुट। आप मुझे बताइए यहाँ पर कौन ऐसा डिवाइस है जो इनपुट भी है आउटपुट भी है। प्रश्न सिर्फ केवल आपसे ये नहीं बनाएगा कि कौन सा इनपुट उपकरण है या कौन सा आउटपुट उपकरण है, आपसे ये पूछ देगा, चार ऑप्शन दे देगा, चार उपकरण दे देगा और आपसे पूछ देगा बताइए कि आउटपुट भी है इनपुट भी है। तो बताइए यहाँ पर यह प्रश्न, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए सही होगा, वेबकैम, माइक्रोफिल्म या option number D M I D I या फ्लैश डिस्क। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर सी होगा फ्लैश डिस्क। पहले मैं बता दूं फ्लैश डिस्क, फ्लैश डिस्क होते क्या? फ्लैश डिस्क मतलब इसके अंतर्गत जितने भी मेमोरी के डिस्क आते हैं, hard disk, S S D card, floppy disk, magnetic disk, optical disk, सभी डिस्क, या हम कह सकते हैं फ्लैश मेमोरी, ये सारे होते हैं फ्लैश डिस्क। अब ये कैसे हो गए इनपुट और आउटपुट दोनों प्रकार के डिवाइस कैसे हो गए? क्योंकि हम इनपुट और आउटपुट जब पढ़ते हैं तो केवल हम पढ़ते हैं प्रिंटर के बारे, या तो आउटपुट में प्रिंटर के बारे में जानना होता है या इनपुट के रूप में कीबोर्ड, माउस वगैरह के बारे में जानना होता है। तो ये कैसे हो गया इनपुट और आउटपुट डिवाइस? तो मुझे एक बात बताएं, कि जब आपके कंप्यूटर में सेकेंडरी मेमोरी के रूप में हार्ड डिस्क का प्रयोग किया जाता है तो क्या केवल डाटा को यहाँ पर स्टोर करने के लिए ही किया जाता है? क्या क्या इसी रूप में किया जाता है? नहीं, यहाँ से हम परिणाम भी प्राप्त करते हैं। तो वैसी स्थिति में यह दोनों रूप में कार्य करता है, इनपुट के रूप में भी कार्य करता है और आउटपुट के रूप में। अब देखिए ना, डाटा को स्टोर कर रहा है तो ये क्या कर रहा है, इनपुट ही हो रहा है, तो ये काम कर रहा है इनपुट के रूप में। अब जब यहाँ से हम परिणाम प्राप्त करते हैं तो ये क्या हो गया, ये हो गया आउटपुट आपका। इसी कारण से यहाँ पर इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, क्योंकि जो मेमोरी होते हैं ना, ये आईओ डिवाइस होते हैं। वैसे संचार के कुछ उपकरण ऐसे होते हैं ना, संचार के कुछ ऐसे उपकरण होते हैं जो इस फीचर पर आधारित होते हैं, अर्थात इनपुट भी होते हैं आउटपुट भी होते हैं। चलिए उदाहरण के तौर पर मैं समझाता हूँ। ये आपका, चलिए मैं बताता हूँ इसके बारे में, फैक्स के बारे में। फैक्स के बारे में आप मुझे बताइए, फैक्स क्या है, इनपुट डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस है, या दोनों है? ऑप्शन लिख देता हूँ, इनपुट है, आउटपुट है, इनपुट आउटपुट दोनों है या इनमें से कोई नहीं, बताइए क्या है, क्या है? तो ये इनपुट आउटपुट दोनों प्रकार का कार्य करता है। कैसे करता है मैं समझाता हूँ। चलिए, स्कैनर एक, एक फैक्स में आपको पता दो डिवाइस मिलेंगे, एक तो स्कैनर होता है और दूसरा होता है प्रिंटर। किसी व्यक्ति को आपको फैक्स भेजना है तो आप स्कैनर का प्रयोग करेंगे और उस व्यक्ति को आप क्या करेंगे, उसके फैक्स नंबर पर आप भेज देंगे दस्तावेज को या चित्र को, जो भी भेजना चाहते हैं। अब जब उस व्यक्ति के फैक्स मशीन में यह डाटा पहुंचेगा तो वो क्या करेगा, यहाँ पर जो अंदर प्रिंटर लगा हुआ है ना, इस प्रिंटर की सहायता से वह जो दस्तावेज भेजा गया है ना, उसकी प्राप्त, उसकी जो प्रिंट है उसको वह प्राप्त कर लेगा। तो इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि फैक्स जो है ये इनपुट और आउटपुट दोनों उपकरणों की तरह व्यवहार करता है। यहाँ दोनों उपकरण लगे हुए होते हैं। यहाँ पर ये चीज़ देख लीजिए, मोडेम, ये संचार स्थापित करने के लिए पता ना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। मॉडेम का फुल फॉर्म होता है मॉड्यूलेटर डी मॉड्यूलेटर। यहाँ पर क्या करता है, डिजिटल सिग्नल को एनालॉग में, एनालॉग सिग्नल को डिजिटल रूप में बदलता है। तो यहाँ पर ये भी किस रूप में काम कर रहा होता है, इनपुट और आउटपुट के रूप में। चलिए जब हम संचार पढ़ने के लिए आएंगे तो मैं आपको मॉडेम के बारे में बताऊंगा कि किस प्रकार इसका प्रयोग होता है संचार स्थापित करने में, या इसका किस रूप में प्रयोग होता है। ऑपरेटिंग सिस्टम की कौन सी विशेषता हार्डवेयर डिवाइस, अगले प्रश्न को देख ले रहे हैं। अगला प्रश्न भी देखते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम की कौन सी विशेषता हार्डवेयर डिवाइसेस पर एक, पर नियंत्रण प्रदान करती है? Disk access, kernel, intercept, memory. तो बताइए ऑपरेटिंग सिस्टम की कौन सी विशेषता है जो हार्डवेयर डिवाइसेस पर नियंत्रण प्रदान करती है, कौन सा है? तो ये है आपका डिस्क एक्सेस, डिस्क एक्सेस। अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या है, निम्नलिखित में किस तकनीक का प्रयोग अधिकांश कंप्यूटर, अधिकांश आधुनिक कंप्यूटरों में इनपुट, इनपुट और आउटपुट डिवाइस को सीपीयू और मेमोरी से कनेक्ट करने के लिए किया जाता है?
प्रश्न आसान बना देता हूँ। आप देखिए यहाँ पर पूछ आपसे ये रहा है कि यहाँ पर कौन सी ऐसी संरचना है जो कंप्यूटर में, में जो इनपुट और आउटपुट डिवाइस है ना, इनपुट और आउटपुट डिवाइस है या मेमोरी के जो डिवाइस है, वो, वो क्या होते हैं, वो कनेक्ट हो जाते हैं सीपीयू से। किस संरचना के कारण यह संभव हो पाता है? Option A bus, option B DMA, option C program IO या ऑप्शन डी इंटरसेप्ट। तो बताइए कि ये जो ये कनेक्टिविटी, ये जो कनेक्ट कर रहा है, इसमें कौन सा ऐसा है, ऐसा डिवाइस, ऐसा संरचना है जो यह कार्य कर रहा है इन सारे डिवाइसेस को सीपीयू के साथ जोड़ने के लिए। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का सही उत्तर होगा बस। बस। चलिए मैं आपको समझाता हूँ। आप मदरबोर्ड देखते होंगे, हरा रंग का तो देखते हो, हरा रंग का आप देखेंगे जब सीपीयू आप कैबिनेट, कंप्यूटर कैबिनेट खोलेंगे तो अंदर में आपको संरचना मिलेगी, हरे रंग का संरचना मिलेगी, हरे रंग का बोर्ड मिलेगा, इसे कहा जाता है मदरबोर्ड। और यहाँ पर कई प्रकार के छोटे उपकरण लगे हुए होते हैं या कई प्रकार के स्लॉट्स बने हुए होते हैं। रैम लगाने के लिए स्लॉट बना होता है या अन्य प्रकार के यूएसबी के स्लॉट लगे होते हैं। साथ में कई प्रकार के हम कह सकते हैं कि यहाँ पर आपको सीमॉस चिप का भी स्थान मिलेगा। तो ना जाने कैसे बहुत सारी संरचनाएं आपको देखने को मिलेंगी, कई सारे स्लॉट्स मिलेंगे। तो आप जानते हैं कि यहाँ पर छोटी छोटी संरचनाएं आपने देखा होगा धातु का, नीचे में आपने देखा होगा कि उसको वेल्डिंग कर रखा गया होता है, तो ये कहलाती है इलेक्ट्रॉनिक सर्किट। तो यहाँ पर क्या होता है कि महीन धातु, महीन जो धातु जो है ना रस्सी के समान होती है, उसकी संरचना पूरा जाल बिछा दिया गया जाता है। और ये जो जाल, जाल जो होता है ना धातु की, इसे कहा जाता है बस। और इन्हीं के माध्यम से संकेतों का एक उपकरण से दूसरे उपकरण में क्या होता है, ट्रांसफर होता है। और यही संभव बनाता है क्या चीज़, एक उपकरण को दूसरे उपकरण से जोड़ने में। अर्थात यहाँ पर यदि रैम का चिप लगा हुआ है मदरबोर्ड में, जो स्लॉट पे लगाया गया है, तो नीचे में जो संरचना है ना, नीचे में जो संरचना है, जो धातु से बनी हुई जो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है ना, ये क्या करता है कि ये जो संरचना क्या करता है कि रैम को सीपीयू के साथ कनेक्ट करने में सबसे बड़ा भूमिका निभाता है। इसी की मदद से क्या होता है कि सीपीयू जो होता है, जो सीपीयू जो होता है रैम की मेमोरी से कनेक्ट हो पाता है। ना जाने हम कह सकते हैं कि अन्य कई प्रकार के इनपुट और आउटपुट डिवाइस इन्हीं सब, इन्हीं सारी संरचनाओं के माध्यम, इन्हीं सारे इलेक्ट्रॉनिक सर्किट के माध्यम से क्या होते हैं, कनेक्ट हो पाते हैं। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा बस। अगले प्रश्न को देखते हैं। निम्नलिखित में उस सही विकल्प, विकल्प का चयन करें जो इनपुट डिवाइस के हिस्से का निर्माण करता है। कौन सा सही होगा? ऑप्शन ए सही है, ज़्यादा मुश्किल प्रश्न नहीं है। आपको एक प्रश्न पूछ दिया है इनपुट आउटपुट, आउटपुट उपकरणों से, तो ऑप्शन नंबर जो डी है। निम्नलिखित में से, चलिए फिर से पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुआ है कि निम्नलिखित में से उस सही विकल्प का चयन करें जो इनपुट डिवाइस के हिस्से का निर्माण करता है। कौन सा होगा? तो ऑप्शन नंबर जो सी होगा इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। इनपुट पूछा आपसे, इनपुट पूछा है, कौन होगा? इनपुट। हार्ड डिस्क क्या है, मेमोरी है, मॉनिटर क्या है, प्रिंटर क्या है, ये आउटपुट के डिवाइस है।
आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। निम्नलिखित में से उस सही विकल्प का चयन करें जो बॉक्स पर लगी छड़ी वाले डिवाइस का संकेत देता है और जो स्क्रीन पर कर्सर का नियंत्रण करता है। कौन होगा? फिर से आपको इनपुट डिवाइस के बारे में पूछ रहा है, फिर से इनपुट डिवाइस के बारे में पूछ रहा है, तो क्या होगा? ऑप्शन ए सही है, बी, सी या D. Barcode reader, keyboard, printer या जॉयस्टिक। तो मैं बताऊं तो ये बात कर रहा है जॉयस्टिक के बारे में। क्या लिखा हुआ मैं मैं फिर से पढ़ता हूँ। निम्नलिखित में उस सही विकल्प का चयन करें जो बॉक्स पर लगी छड़ी। देखिए जॉयस्टिक की संरचना होती कैसी है, इसी प्रकार की तो होती है, यहाँ पर आपने देखा होगा। और इसका प्रयोग किस रूप में होता है? वीडियो गेम खेलने में। हम्म, एक कंप्यूटर में वीडियो गेम खेलने में इस, इसका प्रयोग किया जाता है। ये एक प्रकार का इनपुट डिवाइस है, समझ गए होंगे। और जो स्क्रीन पर कर्सर का नियंत्रण का कार्य करता है। देखिए यहाँ पर जो ना एक बटन भी होता है, यहाँ पर एक बटन भी होता है और इसके माध्यम से हम क्या कर सकते हैं, जो विकल्प है कंप्यूटर में उसको चुनाव भी कर सकते हैं। तो ये जो जॉयस्टिक है दिखता कुछ इस प्रकार से है, कंप्यूटर के वीडियो गेम की तरह दिखता है और इसका प्रयोग इनपुट डिवाइस के रूप में किया जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी है। अगले प्रश्न को देखते हैं, लेकिन में इसका में किसका इस्तेमाल नेटवर्क के लिए के लिए के फिजिकल कॉन्फ़िगरेशन के लिए नहीं किया जाता है? किसका नहीं किया जाता है? निम्नलिखित में किसका इस्तेमाल नेटवर्क के फिजिकल कॉन्फ़िगरेशन के लिए नहीं किया जाता है? तो ऑप्शन ए सही है, प्रोटोकॉल, गेटवे, स्विच या राउटर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए है, प्रोटोकॉल, प्रोटोकॉल, प्रोटोकॉल। अगले प्रश्न को देख लेते हैं। यहाँ लिखा आईपी एड्रेस 132, पढ़ ले इसको आप बेहतर ढंग से। किस नेटवर्क क्लास से जुड़ा हुआ है? Class A, class B, class C या क्लास डी। तो जब हम नेटवर्किंग पढ़ने के लिए आएंगे तो मैं आपको समझाऊंगा। वैसे मैं आपको बता दूँ बता दूँ इसका फुल फॉर्म है इंटरनेट प्रोटोकॉल, इंटरनेट प्रोटोकॉल। और यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर ए है इस प्रश्न का सही उत्तर होगा क्लास ए। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न के बारे में। अगला प्रश्न हमारा क्या है? द्विआधारी पद्धति का प्रयोग करने वाले कंप्यूटर को क्या कहा जाता है? वो क्या कहा जाता है? को, कह, को कहते हैं, क्या कहा जाता है? Analog computer, digital computer, hybrid computer या मिनी कंप्यूटर। तो ऑप्शन नंबर जो बी होगा इस प्रश्न का सही उत्तर होगा डिजिटल कंप्यूटर कहा जाता है। Binary number system, binary number system कौन किसका क्या कहलाते हैं? Digital computer. तो हमने यहाँ पर 2012 में जो कंप्यूटर 2012 में जब जिसके के द्वारा सचिवालय का एग्जाम लिया गया तो वहाँ पर कुल 120 प्रश्न पूछे गए, जिसमें 30 प्रश्न जो था वो कंप्यूटर से था। मैंने आपको उन सारे प्रश्नों से परिचित करवाया। देखिए मैं बताना ये चाहता हूँ कि आपका एग्जामिनर सोचता कैसे है। मैंने पिछली क्लास में इसके बारे में विस्तारपूर्वक चर्चा की थी। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि आउटपुट और इनपुट उपकरणों से या कंप्यूटर का उद्भव विकास ज़्यादा प्रश्न नहीं पूछे गए। हाँ, बहुत ही कम प्रश्न है, एक दो प्रश्न है, पर ज़्यादा प्रश्न जो आपको देखने को मिल रहे हैं ये आपको विंडोज़ से हैं, या तो फिर आपको एम एस ऑफिस के अंतर्गत जो सॉफ्टवेयर होते हैं वहाँ से है, या तो फिर आपसे इंटरनेट से पूछा गया या तो संचार से पूछा गया। तो तो आप क्या करें कि एम एस ऑफिस और इंटरनेट इसे भी पढ़ने का प्रयास करें, क्योंकि यहाँ से सबसे ज़्यादा प्रश्न आपके एग्जाम के द्वारा बनाया जाता है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए।